A hidden obstacle of cross-cultural studies, test translation. Hidden obstacle बज़ाहिर नहीं नज़र आती ये रुकावट, लेकिन ये जो एक बैरियर है, एक रुकावट है, एक मुश्किल है क्रॉस कल्चरल रिसर्च में, वो है कि तमाम कल्चर्स मुख्तलिफ़ ज़बानें बोलते हैं। कुछ कल्चर्स कॉमन एक ज़बान बोलते हैं, मसलन इंग्लिश बहुत सी मुल्कों को, बहुत सी सोसाइटीज़ में बोली जाती है, लेकिन कई मुल्क ऐसे हैं जिनमें उनका हर बंदा इंग्लिश नहीं जानता, उनका हर शहरी इंग्लिश में आपके सवालनामे का जवाब नहीं दे सकेगा, जो कि पाकिस्तान में भी है, जो कि चाइना में भी है। और तो फिर क्या है इसका मतलब है कि जो टेस्ट मैंने करेक्टर स्ट्रेंथ्स का फॉर एग्ज़ाम्पल इंग्लिश में था, मैंने उर्दू में कर लिया इसलिए कि मैं ज़्यादा लोगों को दे सकूँ। पाकिस्तान में हम में से बहुत सारे लोग इंग्लिश में जवाब दे सकते हैं, लेकिन फ़र्ज़ करें मैंने उसको चाइना में, अफ्रीका में, बेल्जियम में यूज़ करना हो तो मैं उसको क्या करूँगी? तो फिर मुझे ट्रांसलेट करना पड़ता है, और उसके लिए रिसर्चर की लैंग्वेज से किसी और लैंग्वेज में करने के लिए डिफ़िकल्ट टास्क ये है कि आपका जो ट्रांसलेटेड वर्जन है क्या वो उसके बराबर है जो ओरिजिनल वर्जन। मैं उसकी मिसाल पहले ही दे चुकी हूँ। अच्छा, अगर हम उस आइटम की मिसाल लें जो अभी हमने कहा था, आई रेयरली प्लान अहेड, मैं पहले से सोच के चीज़ों की तैयारी नहीं करती। फ़र्ज़ करें मैंने ये कर दी है, अब प्रोसेस ये होता है कि आपको एक जुमला आपने वो दिया और एक ये दिया, जब दोनों जुमलों पे लोग रिस्पॉन्ड करते हैं जिन्हें इंग्लिश उर्दू आती है तो वो उसको मुख्तलिफ अंदाज से समझ रहे हैं, तो ये एक फ़िक्स करनी पड़ती है चीज़ और उसके लिए कुछ तरीका भी है। इवन कितना भी अच्छा ट्रांसलेट हुआ वो हमेशा ओरिजिनल से फ़र्क होता है, ये तो आएगा। लैंग्वेजेस जो है उनकी ग्रामर फ़र्क होती है, रूल फ़र्क होती हैं, सेंटेंस के बनाने का तरीका फ़र्क होता है। तो कुछ आइडेंटिकल वर्ड्स होते हैं, जैसे बड़ी अच्छी मिसाल है कि जो फ्रेंड का वर्ड है इंग्लिश में एंड एमिगो जो है वो स्पेनिश में है, ठीक है, लेकिन एमिगो जो है वो मेल फ्रेंड के लिए है और एमिगा जो है वो फीमेल फ्रेंड के लिए। अरबी में भी यही होगा, मर्द और औरत के लिए ही और शी बदल जाते हैं। इंग्लिश में एक वर्ड है कज़न, एक वर्ड है अंकल। हम ससुराल के अल्फाज की ट्रांसलेशन करने लगे इंग्लिश से, तो इन लॉज के अंदर जब हमने कहा ब्रदर इन लॉ तो ब्रदर इन लॉ जेठ भी हैं और देवर भी हैं। जब हमने कहा अंकल तो वो तो मामू भी हैं, चचा भी हैं, ग्रैंडफादर दादा भी हैं, नाना भी हैं। तो हमें लगा कि हमारी ज़बान में ज़्यादा एक्सप्लेनेशन है और इसी तरह और ज़बानों में भी है इंग्लिश के मुकाबले में। तो ये चीज़ें देखनी पड़ती हैं।
अब कज़न जो है वो ही और शी को स्पेसिफाई नहीं करता, जबकि फ्रेंच में शी होगा अगर, यानी वो फीमेल कज़न होगी तो आगे ई लगा होगा। यही चीज़ अरबी में भी है। आपने देखा ही होगा कि अरबी में कुरान पढ़ते हैं सब लोग कि उसके आगे उसको ये शो करने के लिए, जैसे हम कहते हैं रज़ी अल्लाह ताला अनहा, तो वो फीमेल के लिए होता है। अब कुछ जेनरिक रूल्स हैं ट्रांसलेशन के लिए। शुरू से ही बायलिंगुअल्स को उसमें शामिल करना चाहिए जो दोनों ज़बानों को जानते हैं, वो बहुत अच्छी पोजीशन में होते हैं कि वो उसका तर्जुमा करें। हमने ये जो अभी आपको जुमले बताए, आ, मैं ख़तरों से नहीं घबराती, हमने इसका ये ट्रांसलेट किया या नहीं घबराता, I am not afraid in the situations of danger, तो ये ठीक निकला। लेकिन कई ऐसे थे जो पहले किसी साहब ने किए हुए थे कनाडा में जो पाकिस्तानी हैं, तो हमने उनके उनको बता के किया और फिर हमने इकट्ठा उसके ऊपर ये चीज़ पब्लिश की कि हमने बेहतर कर लिया उसको, और इस पर उन्हें कोई इतराज़ नहीं होता कि कोई इसकी बेहतर कर सकता है तो कर ले। बहुत सारे लोग करते हैं तो उनके वर्जन्स को कंपेयर करना चाहिए। जैसे मैं अभी बता रही हूँ, डॉक्टर तैयब हैं कनाडा में, उन्होंने किया हुआ था, जब हमने किया तो हमने उनके साथ कंपेयर किया और उन्होंने माना कि ये ये जुमले आपने बहुत बेहतर कर लिए हैं। तो ये इस तरह कंपेयर हो सकते हैं। तो जैसा मैंने कहा कि आप इंग्लिश उर्दू दोनों को उन लोगों को दे जो इंग्लिश उर्दू दोनों जानते हैं, वो इसको बेहतर वो करते हैं। अगर दोनों वर्जन्स पे सिमिलर रिजल्ट आ रहे हों तो इसका मतलब है कि आपका तर्जुमा अप्रूव हो गया।